Hey friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत बढ़िया होंगे। तो एक और नए मेडिकेशंस के साथ आई हूँ, उसके बारे में बात करती हूँ। इस मेडिकेशन का नाम है duphalac. Duphalac जनरली एक syrup होता है जिसको हम lactose solutions USP बोलते हैं। lactose solution से ये मिलकर बना होता है। तो duphalac क्या है, कहाँ यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं और प्रेगनेंसी में ये सेफ़ होता है या नहीं, इस प्रेगनेंसी में यूज़ करना चाहिए या नहीं, चलिए इन सब के बारे में सबके बारे में आज बात करते हैं। तो duphalac एक लैक्सेटिव syrup होता है, oral solution expert constipation reliefer. अगर ज़्यादा आपको हार्ड कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, लंबे टाइम से हो रहा है, तो आप इसको ले सकते हैं। जनरली किसी व, किसी भी कारण से आपका डाइट अच्छा ना हो, आपका हेल्दी लाइफस्टाइल ना हो, आपके लाइफस्टाइल के वजह से किसी वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, बहुत लंबे टाइम से हो रहा है, यानी chronic constripation आपको कॉज कर रहा है, उसमें ये यूज़ करते हैं। Infrequent bowel movement हो रहा है, जो आपका स्टूल है वो हार्ड हो रहे हैं, सॉफ्ट ना हो रहे हैं और बार बार एनल एरिया में आपको हार्ड स्टूल की वजह से इरिटेशन हो रहा है, वहाँ का जो नर्व्स है वो डैमेज हो रहा है, उसकी वजह से आपको पाइल्स कॉज कर जाते हैं, hemmoroids कॉज कर जाते हैं। जनरली जो होते हैं हार्ड स्टूल होने की वजह से पाइल्स का कॉज करेंगे, तो उस कॉन्स्टिपेशन को रिलीफ करने के लिए duphalac दिया जाता है। तो चलिए नॉर्मली जानते हैं। It produce soft stool, ये जो हार्ड स्टूल को क्या करता है, सॉफ्ट बनाता है। ये कहाँ कहाँ यूज़ किया जाएगा? portal systemic encephalopathy में, liver disease किसी confusion के कारण हो रहा है, liver disease में भी देंगे, tremor में देंगे, decrease level of consciousness, आपको कॉन्शियसनेस हो रहा है उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ये जब यूज़ करेंगे तो आपके मन में जनरली एक क्वेश्चन आएगा, क्या हम डेली यूज़ कर सकते हैं duphalac को या नहीं? तो हाँ, आप ये रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो हम लोग इसको डेली तो यूज़ कर सकते हैं, बट इसको दिन में नहीं यूज़ करना है क्योंकि ये स्टूल सॉफ्टनर है, तो ये आपको ज़्यादातर दिन में दिक्कत करेंगे, तो इसलिए आप डॉक्टर सजेशन देते हैं कि इसको आप रात में ही यूज़ कीजिएगा, ताकि जो भी अगर कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम है तो सुबह जाके वो रिलीफ कर सके और स्टूल को सॉफ्ट कर सके। हाँ, और इसका जो इसका जो डोज अगर है वो आपको जो फिजिशियंस हैं वो प्रोवाइड करेंगे, कितना लेना है, कितना ज़्यादा अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो उसमें भी आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। और जिस टाइम पे आप एक दिन ले रहे हैं, जैसे डिनर करने के बाद ले रहे हैं, तो आपको उसी टाइम पे डेली ये यूज़ करते रहना है। तो एक क्वेश्चन आपके और मन में आएगा कि क्या हम लोग जो duphalac लेते हैं उसका काम तुरंत वर्क इमीडिएटली करना स्टार्ट कर देता है? तो नहीं, इसका अगर आप ले रहे हैं तो एक से दो दिन में आपको, यानी कि अड़तालीस घंटा में ये आपका जो बॉल मूवमेंट है आफ्टर टेकिंग this medications, अगर आप ये ले रहे हैं तो twenty four twenty फोर्टी एट आवर्स पे ये आपका वर्क करना स्टार्ट कर देगा। तो जब आप ये सोल्यूशन लेंगे तो आपका जो स्टूल होगा वो डार्क, डार्क कलर का आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका अगर आप ज़्यादा सेवन कर रहे हैं, ज़्यादा ले रहे हैं आप ये सिरप, तो आपको साइड इफ़ेक्ट हार्मफुल भी हो सकता है। और जिस पेशेंट को अगर डायरिया कॉज्ड है उनको बिल्कुल भी ना दें, ताकि अगर आप उनको देंगे तो और सीवियर डायरिया कॉज करना स्टार्ट हो जाएगा। एक क्वेश्चन और आता है, duphalac good for the hard stool? Duphalac oral suspension दो सौ पचास एम एल जो बिलोंग करता है ग्रुप ऑफ मेडिकेशंस जो laxative, laxative used to treat constipation. It work by a drawn water in the bowel and make the stool softener and easier to pass. They the providing the relief for the constipations. तो बेसिकली ये सिरप का यही काम होता है कि जो आपका हार्ड स्टूल हुआ है उसको स्टूल को सॉफ्टनर, सॉफ्ट कर दिया जाए। और इसका अगर आप जितना फिजिशियन आपको जितना डोज दिए हैं उतना ही आप इसको यूज़ करें, क्योंकि हर medicine का साइड इफ़ेक्ट भी होता है। अगर आप इसको ज़्यादा लेंगे तो आपको ये हार्मफुल करना स्टार्ट कर देगा। तो देखिए यहाँ पे आपको डोजेस भी दिखाई दे रहे हैं, जैसे एडल्ट के लिए पंद्रह सौ पंद्रह से पैंतालीस एम एल, चाइल्ड के लिए अगर सात से चौदह साल के हैं तो पंद्रह एम एल, चाइल्ड अगर वन से सिक्स ईयर हैं तो five to ten M L, infant हैं एक साल के अंदर के बच्चे हैं उनको सिर्फ पाँच एम एल तक ही देना, suitable for diabetic and expected और लैक्टेड मदर। हाँ, जैसे कि मैंने बात की थी प्रेगनेंसी में देना है या नहीं, बट आप इसे दे तो सकते हैं लेकिन फिजिशियंस के एडवाइस से देना है। जब तक आपके फिजिशियन ना कहें तब तक आपको नहीं देना है। डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी सूटेबल है और लैक्टेटिंग मदर जो माँ ब्रेस्ट फीडिंग करवाती हैं उनके लिए भी सूटेबल है। जैसे कि जब प्रेगनेंसी वुमेन, pregnant women होती हैं उनमें भी कॉन्स्टिपेशन का का-, शिकायत बहुत ज़्यादा होता है। उनमें hemmoroids जैसे जेस्टेशनल पाइल्स hemmoroids हो जाते हैं, तो उनमें ये देना है या नहीं आप फिजिशियन से ज़रूर पता करें। वैसे दे सकते हैं लेकिन जब तक आपके फिजिशियन ना कहें, आपके डॉक्टर्स ना कहें, आप उन्हें प्रोवाइड मत कीजिएगा। और इसका स्टोर करना है दो से तीस डिग्री सेल्सियस पे और इसको फ्रीज़ नहीं करना है, आप इसको फ्रीज़र में नहीं रख सकते हैं। तो आपको कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन duphalac के बारे में ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।